प्रेज़ लौर्ड सबको जया मसी की मैं परमेसर का धन्यवाद देता हूं एक फिर से के परमेसर ने मौका दिया है कि उसके जीवित बचन के उपर हम मनन करें हाललुया और हमें आपका दोस्ट पास्टर राज मैसी आपके सम्मू को पस्तित हूं और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है वर्ड प्रूथ मिनिस्ट्रीज हाललुया और हिंदी में है ये चैनल आप इसे सब्सक्राइब कीजिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अपने दोस्तों को अपने परिवार को पर अब खास दर से दश्वांस के विश्ए में बाचित करूँगा क्योंकि एक भहती महत्तुपंड मुद्दा है ये इस पर भहत से लोग असमंजस की स्थिति में रहते हैं कि क्या करें क्या ना करें तो आज इस विश्वांस करूँगा तो ध्यान से सुनेएगा पूरे वचन को आई इससे पहले के वचन में जाया मैं एक छोड़ी सी प्रात्ना करना चाहूंगा जीवित और महांद्यारी पिता परमिश्वर तेरा धन्यवाद तेरा शुक्र तेरी तारीश तेरी बढ़ाई करता हूं प्रभू क्यों कि तुन्हें दिया है प्रभूजी मैं धन्यवाद प्रभू तुन्हें मेरी प्रात्ना को सुन लिया येश्व के नाम चे मांगता हूं आमेन अलविया तो मैं आपका दोस्त पासरवाज मैसी एक वाफिश से परमिश्वर के जीवित वचन को लेकर आपके सम्मों को पस्ते दूं और आज दसमांस के उपर हम बात्चित के हमें कहां देना चाहिए और क्या करना चाहिए पुराना नियम में इसका तालमेल है यह सब में आपको आज बताऊंगा तो ध्यान से सुनिए का पूरी वीडियो देखिएगा और उसके बाद कॉमेंट सेस्टिन में जाकर बतायेगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा उन्मान है जिसका शुर्षा करें समलेंगिक्ता उसके बारे में मैं अगला एपिसोड में वो बनाऊँगा तो इंतिजार कीजिए उसका थोड़ी देर के थोड़ी दिनों के लिए तो मैं बहुत जल्दी इस एपिसोड को त्यार करके आपके सम्मुक लेकर आँगा हललिया तो आईए हम देखते हैं सबसे पहले क्या लिखा है मलाकी की पुस्तक तीन अध्याए और उसके नौ और दस पद में क्या लिखा है यहां पर इस प्रकार से लिखा है यह बहुती फेमत और बहुती परचलित आयत है यहां पर इस प्रकार से लिखा है कि तुम भारी श लेकर आओ और लिखा है कि मेरे भवन में भोजन वस्तू रहे और सेनाओ को यहवा यूं कहता है कि ऐसा करके मुझे पर्क हो कि मैं आकास के जहरों के खोल कर तुम्हारे पर परमपाराशिश की वर्सा करता हूँ या नहीं हाले रहिया अब हम यहाँ पर थोड़ा सा रूखें ऀरने चेहeten और कौंसे दान जो देने चाहिए क्योंकि मैं आएक बाद जानता हूं कि मनतिस्थ साथ और उसका साथ पद में लिखा है मांगो तो तो तुम्हा दिया जाएगा तो यह जो पध है जो आयत है बर्स है यह सब को याद रहती है मतिा अर्भषी साथ और उसका सा तो मुझ को तो मांगो less do gewoon a मag login ना शुरू कर देते हैं हम लूका 233 को भूल से जहाँ पर लिखा है तो देना लेने सेड़ा है प्रयितुए काम में 100 पालुस् कहते हैं Pre के लेना देने से अनल ए नियांत से हैं तो आयंगे हम देखते हैं यह अग्या दी है दस्वांस के बारे में हम देखते हैं मती पांच अधियाए और उसका 20 पद मैं पढ़ूँगा यहां पर क्या लिखा है हाललुया यहां लिखा है क्योंकि मैं तुमस्या पर कहते हैं यदि तुम्हारी धर्मिक्ता शास्त्री और फरीसियों की धर्मिक्ता से बढ़ करना हो तो तुम स्वर्ग के राज्य में कभी प्रवेश ना करने पाओगी हाललुया यह सुमस्या पर कहते हैं दोस्तों कि हमारी धर्मिक्ता फरीसियों से बढ़ कर होनी की है अब सवाल ही उठता है कि उनकी धार्मिक्ता क्या है तो वो लिखा है लुका 18 ध्याय में है ना आईए देखते हैं उसको 18 ध्याय नौ पद से मैं पढ़ूँगा यह लिखा है और उनमें कितनों से जो अपने उपर भरोसा रखते थे कि हम धर्मी हैं और औरों को तुछ जानत से देया द्रश्टांत कहा कि दो मनुष्य मंदिर में प्रार्थना कर रहे करने के लिए गए एक फरीसी था और दूसरा चुंगी लेने वाला ठीक है एक फरीसी था और दूसरा चुंगी लेने वाला अब फरीसी क्या प्रार्थना करा सुनिया फरीसी खड़ाओकर अपने म सब कमाई का दस्वा अंस भी देता हूं फरीसी की धार्मिक्ता देख रहे हैं सबता में दो बार अपवास रखता हूं तो येशु मसी ने काथ कि तुम्हारी धार्मिक्ता फरीशियों से बढ़कर होनी चीए तो दो बार नहीं हम तीन बार अपवास रख सकते हैं और सबसे बड़ी बात हम दस्वान्स की बात कर रहे हैं यहां पर लिखा है कि मैं अपने कमाई का सबस कमाई का दस्वाहिस्ण देता हूं तो इसका मतलब येशु मसी हां पर दस्वाहिस्ण नहीं मांग रहे वो कहते हैं कि हमें उसके बढ़कर देना है ये सुमसी भी बैठेते और वो दान डाल रही थी देखतें लोग मंदिर के भंदारा में कि इस्प्रकार पैसे डालते हैं और भगोफएच्छ बोत्бы कुछ डाला बहुत धनवान है बहुत कुछ डाला मतलब बड़े बड़े नोट नोट डाले होंगे क्योंकि धनवान तो जिनके बाद जितने जादा धन होता हो बड़ा ही नोट डालते हैं हमेज साथ इतने में एक कंगाल विद्वा ने आकर दो दमणिया जो एक अधेले के बराबर होती हैं डाली तब उसने अपने चेलों को पास बुला कर उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूं कि मंदिर के भंडार में डालने वालों में से इस कंगाल विद्वा ने सब से बढ़कर डाला है क्य फो उसके पास तो उसने वो डाल दिया। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं दोस्तों, कि पर्मेसर जोर कभी भी ये नहीं देखता कि हमने कितना डाला है, वो यह देखता है कि हमने कितना बचा लिया। तो ध्यान दीजे गज़ बात के उपर के नया नियम हमें दस्मांस के लिए बात धे करता है वह हमें आघ्या देता है यह सुमसी की आघ्या है कि तुम्हारी धार्मिक्ता अगर फ़रीषियों से बढ़ करना हो तो तुम स्वरगे के रज्ज में परवेस करने ना पाओगी तो दस्वांस के विस्वे में मैं आपको बताना चाहता हूँ दस्वांस जो है वो अलग है दान चार प्रकार के होते हैं पहला दान होता है दश्मांस दुसरा दान होता है वो दान जो हम चंदे में डालते हैं तीसरा दान होता है निज भेटे जो हम चर्च के लिए देते हैं या हम पास्टर के लिए देते हैं और चौथा दान अलग से होता है जो हम किसी पास्टर को या किसी मिनिश्ट्री को, किसी चर्ज को अलग से देते हैं, वो चोथा दान होता है, वो अलग से होता है, उसे कहते हैं अन्य दान, ठीक हैं, तो इस चार परकार के दान है, सबसे पहला है दश्मांस, उसके बाद है चंदा या हदिया, जो हम ठैली में या डबे में डालते है तीसरा है निजबेंट और चौथा है अन्यदान हम दस्मांस में से कहीं भी नहीं दे सकते हैं दस्मांस जो है वो हमारी चर्च का है जिस चर्च के हम मेंबर हैं जिस चर्च में हम जाते हैं आईए उसको देखते हैं कहा लिखा है हम देखेंगे पहला दूसरा इतिहास और उसका एकत्यस अध्याए और मैं उसकी दो आइस से पढ़ूँगा जल देली पढ़ूँगा थोड़ा लंबा है लंबा न हो जाए है न और हिच्किया ने याजकों के दलों को और लेवियों को प्रतिदल के अनुसार और एक-एक मनुस्य को उसकी सेवगाई के अनुसार इसलिए ठहरा दिया कि यहवा की छावनी के द्वारों के भीतर हूंबली मेल बली सेवा टहल धन्यवाद और सूती क्या करें फिर उसने अपनी संपत्ति में से राजभाग को हूंबलियों के और विसराम और नए चान के दिनों और नियत समयों की हूंबली के लिए जैसा कि यहवा की विवस्था में लिखा है अब राजे हिस्किया के बारे में मैं आपको बता रहा हूं को कर किया रहा है उसने अपना सारा धन क्या कर दिया चर्च की सेवा में लगा दिया और चार और लिखा है पांच पद में ये आग्या सुनते है इसराइली अन नया दाक मदू टटका तेल मदू आधी खेती की सब भाती की पहली उपज बहतायस से देने और सब वस्थों का दस्मांस अधिक मात्रा में लाने लगे और जो इसराइली और यहूदी यहूदा के नगरों रहते थे वे भी बैलों और बेड़ बकरियों का दस्मांग और उन पवितर वस्तों का दस्मांग जो उनके परमेस्वर यहूदा के न्मित पवित्र की गई थी लाकर धेर धेर करके रखने लगे इस प्रकार धेर का लगाना उन्होंने तीसरे महिने में आरम किया और राजकों और लेवियों से उन धेरों के विश्य में पूछा और अजरिया महाजाजक ने जो सादो के घराने का था उसने कहा जब से लोग यहवा के भवन में उठाई भी भेटे लाने लगे हैं तब से हम लोग पेट भर खाने को पाते हैं और बहुत बचा भी रहता है क्यों वो क्या होता है उससे चर्च का काम चलता है पाष्टर का का में आपको एक बात बताता हूं कि कुछ से दो साल पहले मैं मैं बॉंबे गया था और मैं बाइबल पर पढ़ाने के गया था तो पहला संडय था वह तो यह ने देखा कि लोग क्य अक्वा करा रहे है नहीं तो मैंने, मेरे जो दोस्त हैं, सुरिंद, सुरी, सुनिल बंगेरा, इन्वे पूछा है, भाहिक यह क्या है, क्या रहęd है ये दस्मान से, फिर मुझे अगले हफ्ते फिर मैं चर्च में था तो फिर मुझे मौका मिला वहापर प्रिचार करने का तब मैंने वहापर दस्मांस के विसे में प्रिचार किया और मैंने उनको बताया कि जो दस्मान्स होता है वो थैली में डालने के लिए नहीं होता, वो अलग से होता है, वो पाश्टर के लिए होता है, थैली में डालने का चंदा अलग होता है, निज भेट अलग होती है, जो हम पाश्टर को देते हैं, या हम चर्च के लिए कुछ भी लाते हैं, कुर्सी लि सकते हैं और उसके साथ ही हम किसी सब्सक्राइब करता है तो यह नहीं कि हमारा क्षट मैं चाहिए गर करता है तो इसुक्त नहीं हम अपनी तरफ से उन को देएं कुंकि यहां बने पड़ा आप है कि जब से दुबारा पढ़कर बताता हूं अज़रिया ने कहा है दस पद में लिखा है अजरिया महायजयक ने जो सादो के घराने का उसने का जब से लोग यहवा के भवन में उठाई भेटे लाने लगे हैं तब से हम लोग पेड़ भर खाने पाते हैं वरन बहुत बचाए भी रहता है क्योंकि यहवा ने अपनी प्रजा को आश्री द सकता है तो मैं आपको बताले चाहते हूं कि धर स्वां जो है वो कभी भी हम फैली में या वॉक्स में डाले वह अलग सिसी हो छर्च में जिसके आप आप जाते हैं तो में यह स्वां को लेते हैं मेरी सिख्षा आपकरते और दसमां किसी और को देते हैं तो ऐसा नहीं कि चलता रूल के खिलाव है ये वचन के भी खिलाव है क्योंकि हमने पढ़ लिया है दूसरा इतिहास 31 अलग से हैं किस रा दान है निज बहेंट हम अलग से किसी की मिनिष्टी को आगे बढ़ाने के लिए जिनको ज़ोर होते हैं उनको देने के लिए या किसी कोई पाश्टर हमारे घर में में आपको बताएछ में पुराना नियम पुराना नियम एक प्रिसेंट आप तक टिति कहाने सतना करना यह समापपकर।ओगा एक लड़की थी जो ऑफिस सीधी मीटिंग में गई और वहां पर तुस क्या कहा जब वहां पर बैठ गई तब मिटिंग जब खतम हुई तो पाश्टर जी ने कहा कि अब हम चंदा लेंगे और जब वह चंदे की थैली ऐसे यहां से चली तब परमेशन उसके मन में डाला कि जितने भी तेरे परसमें डाल दे और वह बहुत परिशान होगी कि मैं गई तो उसके आफिस में उसके टेबल पर एक लिफाफा रखा था और उसको जब उसने लिफाफे को खोल कर देखा तो उसमें लिखा था कि तुम्हारी तंखा तीन हजार रुपए बढ़ा दी गया दोस्तों परमेशन कभी भी किसी का कर्ज नहीं रखता कभी किसी का दिए लेकिन परमेशन ने उसको तीन हजार रुपए हर महीने के हिसाब से दिए कब तक जब तक वह जौब करेंगी तो हम देने में कभी भी कोताई ना बरते हम जब दें तो वचन में लिखा है पहला कुरुंतियों नौध्याय में कि परमेशन खुशी से देने वाले से प अल्ला है ऐसा करके मुझे पर्खो कि मैं आकास के छरू के खुल कर तुम्हारे उपर परमपारासिस के वर्था करता हूं या नहीं हाललुया तो मैं समझता हूं आप समझ गया होंगे आज कि वचन को कि दस्मांस हमें कहां देना चाहिए और जो चार तरह के मैंने दान बता चर्च के आखिर में डब्बे में या बॉक्स में या थैली में डालते हैं तीसरा है निज भेट जो हम पाश्टर को देते हैं कमी शाड कुछ भी देते हैं या चर्च की किसी कोई समान देने के लिए पैसा देते हैं या समान लाकर देते हैं और चौथा जो है वो है एक अन के लिए कि परमेसर ने वचन के दोरा हमें कुछ बाते समझाई हैं मैं गुजारिस करूंगा कि इस वचन को आगे बढ़ाईए शेयर कीजिए ताकि बहुत से लोग इस वचन के दोरा आशिशित हो अगर कोई सवाल आपके मन में आता है तो कॉमेंट सेक्शन में जाकर मुझे जरूर पूछेगा मैं उसका जरूर उतर दूँगा हालेलुया परमेसर आप सब को आशिशित करें परमेसर आप सब के साथ रहें परमेसर आप सब को अपने नाम के लिए अपने काम के लिए बहुत आएस से इस्तमाल करें और अपने आगमन के लिए तैयार करें हालेलुया झाल